नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय माता लक्ष्मी। हे माता, जो भी दर्शक मेरे वीडियो को पूरा पूरा देखता है तथा उसे लाइक करता है, आप उनके जीवन में खूब तरक्की कराना तथा उनके जीवन में खूब पैसों की बरसात करना। वैसे हम आज मैं फिर से एक बहुत ही सुंदर से वनस्पति के बारे में लेकर के आया हूँ और जिस वनस्पति के बारे में मैं बात करने वाला हूँ, यह बहुत ही सिंपल सा आम सभी के एरिया में लगभग पाया ही जाता होगा। लेकिन क्या करें, हम लोग इस पेड़ पौधे की जो वनस्पतियाँ होती, जो इसके अंदर गुण छुपे होते हैं ना, उसके हम बारे में हमें पता नहीं होता। कुछ ऐसे भी वनस्पति होते हैं जैसे तुलसी हो गया, पुदीना हो गया, तो कुछ खास इसके सभी लोग उपाय जानते हैं, इस वजह से तुलसी का सेवन भी करते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी वनस्पतियाँ होते हैं जो हमारे घर के आसपास बड़े ही आसानी से अवेलेबल होते हैं, लेकिन हम लोगों को उसका बारे में पता ही नहीं होता, उसका महत्व ही नहीं पता हो। ज्ञान के अभाव में उसको बस खरपतवार समझ कर उखाड़ करके फेंक देते हैं। तो बस उन्हीं में से कुछ एक खास वनस्पति के बारे में लेकर के आया हूँ। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा हो, यह वनस्पति जरूर ही यदि आप गांव में रहते हो या शहर में रहते हो या कभी खेत खलिहान गए हो तो आपको ज़रूर ये देखने को मिला होगा। बड़े सिंपल से आसानी से ये बरसात के मौसम में देखने को मिलता है और ये यूं ही इसको बोना नहीं पड़ता है, यूं ही अपने आप ये उगाते, क्योंकि ये प्रकृति का दिया हुआ उपहार है और प्रकृति का दिया हुआ उपहार को हम लोग समझते ही नहीं है। कितनी बड़ी चीज़ है। अगर इन वनस्पतियों के कुछ खास गुणों को हम लोग समझ जाते हैं, औषधि गुणों को समझ जाते हैं, तो हमें कहीं पर कोई दवा के लिए भटकना नहीं पड़ेगा, किसी कोई हॉस्पिटल डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा। हम लोग जानते ही नहीं, जिसकी वजह से हम अपना लाखों करोड़ रुपया खर्च करते जाते हैं। बस तो आज की इस वनस्पति के बारे में जान लीजिए। यह उपाय जो है, इस वनस्पति में औषधि गुण का भंडार है और इसके यदि आप उपाय जान सकते हैं तो आपका लाखों रुपया बचा सकता है। इस जो वनस्पति आपको दिखाई दे रहा है, इसको अलग-अलग जगह पर अलग-अलग नाम से जाने जाते हैं और यह कोई खास वनस्पति नहीं है, बहुत ही सिंपल सा मामूली जो सबके घर के अगल-बगल कहीं ना कहीं तो दिखता होगा। बहुत कम लोग होंगे जो इसको नहीं देखे होंगे, लेकिन नाम नहीं पता था। आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि आप के एरिया में से किस नाम से जाना जाता है। और मेरे हिसाब से तो इसका नाम जो इंग्लिश में यदि देखा जाए तो साइबेरियन कॉकलबर बोला जाता है, ठीक है। कुछ लोग इसे छोटा धतूरा बोलते हैं, कुछ लोग इसे गोखरू बोलते हैं, कुछ लोग इसे छोटा गोखरू बोलते हैं, कहीं कहीं पर इसे शंखेश्वर बोला जाता है, कहीं कहीं पर इसे चिपकू बोला जाता है और कहीं कहीं पर इसे लपटे हुआ बोला जाता है। तो अलग-अलग जगह पर जो अलग-अलग नाम से जाना जाता है। आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपके एरिया में किस जगह से है और किस जगह पर किस नाम से जाना जाता है, ज़रूर बताइएगा। लेकिन पाया तो सभी के जाता है। यदि हम लोग भारतवासी हैं तो भारत में लगभग यह सभी एरिया में पाया जाता है और बड़े सिंपल से आसानी से मिल जाता है। इसके लिए कोई पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं है, लेकिन हम लोग इसके औषधि गुणों को नहीं जानते। अच्छा, जब बचपन में हम लोग इसको, जब ये बीज होता है ना, तो ये शुरुआत में तो हरा रहता है, लेकिन जब ये पक जाता है तो पूरा हार्ड हो जाता है और इसके बीज पर पूरा कांटे कांटे लग जाते हैं, ठीक है। और बचपन में हम लोग जब स्कूल से वापस आते थे तो कहीं पर मिल जाता था, तोड़ करके इसके बाल में उसके कपड़े पर यूं ही फेंकते करते और खूब मजा आता। क्या गजब का बचपन का दिन थे।
तो इसमें जो है कभी-कभी इसे कंघी वाला पौधा भी कहा जाता था, क्योंकि कंघी जैसे कुछ लोग जो है मजाक में बच्चे बच्चे में कंघी करने का काम किया करते थे। इसमें जो कांटे रहते हैं ना, बड़ी नुकीले रहते हैं, अगर जोर से धंसा दिया जाए तो थोड़ा सा चोटिल भी कर सकते हैं। इस वजह से इसको अनेक प्रकार के नाम से अलग-अलग जगह पर नाम जाना जाता है। ठीक है, बालों में फेंक दो तो पूरा बाल को ही जकड़ लेता है। तो बचपन में सभी लोगों ने इसके साथ खेला ही खेला होगा। तो जो छोटा धतूरा की तरह दिखने वाला है, ठीक है, इसके बीच पर जो कांटे लगे होते, इसका जो पत्ता है, फल है, तना है, जड़ है, हर तरीके में मतलब जितना भी चीज़ें इसके हैं सब में जो औषधि गुणों का भंडार भरा हुआ, लेकिन हम लोग जानते ही नहीं हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम इस छोटा धतूरा के, जिसे छोटा गोखरू बोलते हैं, इस चिपकू बोलते हैं, लपटेहुआ बोलते हैं, इसका जो अनेक प्रकार के जो औषधि गुण है, आखिर किस प्रकार की बीमारी में कैसे हम लोग यूज करेंगे, एक एक करके जान लेते हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। पहला नंबर का जो उपाय है, गंजेपन में बहुत ही ज़बरदस्त काम करता है। गंजेपन मतलब आजकल की यदि देखा जाए समस्या बहुत ही आम हो गई है कि गंजापन की शिकायत कम उम्र में ही होना शुरू हो जा रहा है, कम उम्र में ही बाल गिरना शुरू हो जा रहा है, जिसकी वजह से लोग जो है मुश्किल से तीस साल तक जाते जाते कितने लोग जो गंजे हो जा रहे हैं। तो बहुत ही सिंपल सा सरल उपाय है। इसके करना कैसे है, इसके पत्तियों को, ठीक है, इसके पत्तियों को पीस करके यदि आप मेहंदी के जैसे अपने सर पर लगा लेते हैं, जहाँ पर भी गंजा वाला स्थान है उस जगह पर लगाते हैं, तो एक महीना में आपको जाते जाते इसका प्रभाव दिखाई देना शुरू हो जाएगा और वहाँ से बाल निकलने शुरू हो जाएंगे। ठीक है, लेकिन यदि आप इस उपाय को नहीं कर पाते तो इसके लिए दूसरा भी असरदार तरीका है। कैसे है, सबसे पहले इसके पत्तियों को लेना है, जो ताज़ा हरी पत्तियाँ लेना है। ठीक है, ताज़ा हरी पत्तियाँ लेना है और उसको आपके घर में मस्टर्ड ऑयल हो, नारियल ऑयल हो या कोई भी तेल हो, मतलब जिस तेल को आप सर पर रखते हो उस तेल में क्या करना है, इसको डाल करके इसको बॉयल करना, उबाल करना है। ठीक है, ऐसा उबाल करना कि केवल जितना आपने तेल लिया था बस उतना ही तेल बच जाए। ठीक है, उबालने के बाद इसको ठंडा कर दे और ठंडा करने के बाद जहां आपका गंजापन वाला जगह है, ठीक है, उस जगह पर आप लगाइए। यकीन मानिए कुछ ही दिनों में इसका परिणाम बहुत ही ज़बरदस्त होता है। इसके साथ साथ एक और उपाय आप कर सकते हैं, अगर किसी के बालों में जू ज़्यादा पड़ जाते हैं, ठीक है, जू ज़्यादा पड़ जाते हैं और वह बहुत परेशान रहते हैं, तो आप जो है इसके तेल को यदि उसके बालों में लगा देते हैं तो यूं ही जू खत्म हो जाते हैं, मर जाते हैं और आपका बाल में बिल्कुल ही फ्रेश हो जाते हैं, जो दिन भर बैठ करके खुजली करते रहते हैं, इस प्रकार की समस्याएं नहीं रहती। इसके साथ साथ जो ये तेल है बहुत ही चमत्कारी इसमें गुण हो जाता है। अगर आपके शरीर में कहीं पर दर्द बना हुआ है, जोड़ों में कहीं पर दर्द हो रहा है, तो इसके तेल को वहाँ पर लगा करके मालिश करिए, उस जगह का दर्द या धीरे धीरे क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। लगातार यदि आप वहाँ पर लगा करके मालिश करते रहते हैं तो वहाँ का जो दर्द होता है जड़ से ही गायब कर देता है, दोबारा कभी वहाँ पर दर्द तो नहीं उभरेगा। ठीक है, दूसरा नंबर का जो बहुत असरदार तरीका है, ये इसके जो पत्ते होते हैं ना, ये फोड़े फुंसी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त काम करता है। फोड़े फुंसी पहले बहुत ही लोग, क्योंकि पहले लोग साफ़ सफाई का इतना ध्यान नहीं रखते थे, लेकिन आजकल तो साफ़ सफाई का काफ़ी अच्छा खासा ध्यान रखा जाता है, जिसकी वजह से बहुत कम हो गए हैं फोड़े फुंसी होना। नहीं तो पहले बहुत बच्चे को पूरा भर जाते थे, बड़ों को भी होते थे फोड़े फुंसी, जब जो है साफ़ सफाई की वजह से सब होते थे। लेकिन अगर फोड़ा फुंसी किसी को बाई चांस हो जाता है तो बहुत ही सिंपल सा उपाय है, आप इसका कर लीजिएगा। क्या करना है, इसका जड़ को लाना है, मतलब एक पेड़ पूरा उखाड़ करके लाइए, ठीक है। तो एक पेड़ के जो जड़ होते हैं, जड़ को निकाल लेना है और तीन चार पत्तियाँ इसको लेकर के आप किसी मिक्सर में या आप सिल लोढ़ा होगा सिलवट पर जो क्या करिए, उस पर जो पेस्ट बना लीजिए, पीस करके पेस्ट बना लीजिए और उसको पेस्ट बना करके जहाँ पर भी फोड़ा फुंसी हुआ है उस जगह पर लगाइए, ठीक है। बस वो क्या होगा, यूं ही तीन से चार दिन में ख़त्म कर देगा। हाँ, जिसको शुगर हो जाता है तो उसका फोड़ा फुंसी अगर हो जाता है तो जल्दी ठीक नहीं होता, तो उस प्रकार के व्यक्ति पर भी यह कारगर होता है, लेकिन थोड़ा सा समय लेगा, लेकिन हंड्रेड परसेंट है उसका फोड़ा फुंसी की जो समस्या है ख़त्म कर देती है, ठीक है। तीसरा नंबर का जो उपाय है इसका, चेहरे पर यदि झुर्रियाँ पड़ जाती है, जैसे आंखें के किनारे किनारे जो झुर्रियाँ पड़ने लगती हैं, छाई आने लगती है, पिंपल हो जाते हैं, तो आप इसका उपाय कर लीजिएगा। बस कुछ नहीं, सिंपल सा, चेहरे पर छाई हो गई है तो आप जो अलग अलग प्रकार के मेडिकल स्टोर पर जाते हैं, क्रीम लगाते हैं, लेकिन साइड इफेक्ट उसके भी हो जाते हैं, काला धब्बा हो जाते हैं जिसको छाइयाँ बोलते हैं। तो बस क्या करना है आपको, जो इसका फली होती है, जो फल निकलता है इसका कांटे टाइप का, तो जब शुरुआत में तो हरा दिखता है, लेकिन जब पक जाता है तो भूरा हो जाता है। तो इसकी कच्चा वाली फली को तोड़ना है, कच्चा वाले फली को और इसके पत्ती को तोड़ करके पीस लेना है और पीस करके आपको जहां पर भी छाई हुआ है, ठीक है, उस जगह पर था धब्बे वाले स्थान पर आपको लगाना है। बस आंख को बचा करके आंख के किनारे किनारे आप लगा सकते हैं, लेकिन आंख में नहीं जाना चाहिए, हो सकता है कुछ आंख को नुकसान कर सके, इस वजह से आंख के किनारे किनारे मतलब चमड़े पे आप लगा सकते हैं, जितनी त्वचा है आप उस जगह पर लगाइए। आपको शरीर में अगर दाद खाज खुजली रहती है, कहीं पुराना दाग धब्बा लगा हुआ है, तो वहाँ पर भी आप जो है इस पेस्ट को लगा सकते हैं, वहाँ पर उससे धब्बे जो धीरे धीरे क्या करता है, गायब हो जाएगा, ठीक है। चौथा नंबर का जो ज़बरदस्त उपाय है, मूत्र विकार में यह बहुत ज़बरदस्त काम करता है। मतलब किसी को मूत्र विसर्जन में अगर कुछ दिक्कत होती है, परेशानी होती है, कभी-कभी जलन होती है या कुछ अनेक प्रकार की परेशानियां हो सकती हैं, तो इसका उपाय कर सकते हैं, ठीक है। क्या करना है कि इसका पंचांग बनाना है। पंचांग मतलब इसके फल फूल पत्ती जड़ तना, इसका जो क्या करना है, मिला करके पेस्ट बनाना है, ठीक है। दस से पंद्रह ग्राम, ठीक है, दस से पंद्रह ग्राम क्या करना है, इसको बस ले लेना है, पी लेना है। यदि आप ऐसा काम करते हैं तो आपका जो मूत्र विसर्जन में जो परेशानियां हो रही थी वो धीरे धीरे क्या होती है, राहत होती है। और यह बहुत ही चमत्कारी इसमें काम करता है। दवा कराते कराते कितने लोग तो परेशान हो गए थे। एक भाई साहब जो नेपाल के थे, उन्होंने ऐसा काम किया था और उनको मूत्र विसर्जन में बहुत ज़बरदस्त राहत मिल गई थी। दवा बेचारे छः महीने से खा रहे थे लेकिन कहीं काम नहीं कर रहा था। तो उन्होंने मुझसे ये बात किया था, तब जाके मैं इस टॉपिक पर मैं बात किया, लेकिन मैं मूत्र के बारे में नहीं जाना था। लेकिन जब उन्होंने बताया कि यह जो दवा जो है, ये जो छोटा धतूरा मूत्र में ज़बरदस्त काम करता है, तो बस इसलिए मैंने आपको साथ शेयर किया, ठीक है। हाँ, अगला नंबर क्या यदि देखा जाए तो बुखार में भी यह काम करता है। बुखार में क्या करना है, इसके पंचांग जो होता है, पंचांग समझ गए, आयुर्वेदिक की भाषा में से पंचांग ही बोला जाता है। फल फूल पत्ती मूल जड़ को ये सब मिला करके इसका काढ़ा बनाना है, ठीक है। इसका काढ़ा बना करके बस जिसको भी बुखार हुआ उसको सुबह शाम बस कुछ कुछ एक एक चम्मच दो दो चम्मच यदि आप देते हैं, जैसा उम्र होता है, छोटा बच्चा रहता है आधा चम्मच दे दीजिए, ठीक है। आप जिसको भी यदि आप पिलाते हो तो बस थोड़े समय में मुश्किल से दो दिन बस मात्र पीने से बुखार यूँ ही गायब हो जाएगा। बुखार लगता है तो भूख नहीं लगता है, ठीक है। और जैसे जब बुखार उतरना शुरू होगा तो भूख लगना शुरू हो जाएगा, तो समझ जाएगा आपका बुखार जो है उतर रहा है और बुखार में राहत मिलेगा मिलेगा। पेट में यदि कीड़े पड़ जाते हैं, छोटे बच्चे रहते हैं कि ज़्यादा फास्ट फूड खा लेते हैं, ज़्यादा मीठा खा लेते हैं, तो पेट में कीड़े पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से दर्द होना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो आप इसको बहुत ही सिंपल से तरीके से छोटे से बच्चे को दे सकते हैं। इसके क्या करना, पत्तों को, ठीक है, पत्तों को पीस करके आधा चम्मच, पत्तों को पीस करके आधा चम्मच पेस्ट बनाकर पा किसी जो है चम्मच में ज़बरदस्ती खिला करके बाद में पानी पिला दें या दूध के साथ खिला दें, कैसे भी आप इसको क्या करना है, आप इसको बच्चों को यदि खिला दें तो पेट में जो कीड़े रहते हैं वह मर जाते हैं, ठीक है। हाँ, अगला नंबर का जो सातवां नंबर का जो ज़बरदस्त उपाय, शारीरिक कमजोरी, मतलब यह बलवर्धक का काम करता है। अगर किसी व्यक्ति का जो यौन संबंधी अगर समस्या है, उसकी कमजोरी का शिकायत, स्पर्म काउंट जो है कम हो गया है, जिसकी वजह से अनेक प्रकार के उसके शरीर में जल्दी थकान हो जाते हैं, यदि ऐसी उसके अंदर समस्या आ रही है, कमजोरी की यदि समस्या दिख रही है, तो यह यौन रोग को बहुत ही ज़बरदस्त ठीक करता है। क्या करना है, इसके जड़, ठीक है, इसके जड़ के चूर्ण को 10 से 15 ग्राम लेना है, मतलब ठीक है, 10 से 15 ग्राम इसके जड़ का चूर्ण लेना, मतलब पाउडर फॉर्म में बनाना है। सुखवा करके सबसे पहले इसको पाउडर फॉर्म में बनाकर रोज जो 10 से 15 ग्राम दूध के साथ यदि लेते हैं तो जो यौन रोग संबंधी समस्याएं थी वह धीरे धीरे समाप्त हो जाती। ये इतना जल्दी असरदार काम करेगा कि दवा तो मान लीजिए अंग्रेजी दवा खाते तो, तो तुरंत 24 घंटा में ही रिजल्ट दे, तुरंत 24 घंटा भी नहीं लगता है, वो तुरंत आधे घंटे में तुरंत काम करना शुरू कर देता है। लेकिन जो आयुर्वेदिक दवा होती है हो सके 24 घंटा समय लेती है, 48 घंटा समय, लेकिन जब ये सूट कर लेती, काम कर लेती, तो उस बीमारी को जड़ से ही खत्म कर देते हैं।
ऐसा नहीं कि ये टेम्पररी काम करती है, परमानेंटली उसको क्या करती है, समाप्त कर देती है। लेकिन जो अंग्रेजी दवाइयाँ होती है वो कुछ समय के लिए ठीक करती है, फिर से वो जो बीमारी क्या होता है आ ही जाता। और जिसको अंग्रेजी दवा का लत लग जाता है तो उसको जीवन भर लेना ही पड़ता है। लेकिन आयुर्वेदिक दवा बस कुछ दिनों की बस लेने की ज़रूरत होती है, उसके बाद जड़ से सफाया कर देता है। ठीक है, इसके साथ में आप जो है दर्द वाली जगह पर भी इसका लगा सकते हैं। इसका जो तेल मैंने जो बताया बनाने के लिए, इस तेल का बहुत ही ज़बरदस्त प्रयोग होता है। आप इस तेल को कहीं पर भी लगा सकते हैं अपने शरीर पर, कहीं पर दाग धब्बे होते हैं, ऐसे इसके अनेक प्रकार के इसके फ़ायदे हैं। वैसे जो पेड़ पौधे होते हैं, जो जड़ी बूटियाँ होती हैं, जो हमारे घर के आसपास पाए जाते हैं, बहुत ही सिंपल सा आसानी से पाए जाते हैं। हम लोग इसको खरपतवार न समझे बल्कि उनके बारे में पता करें तो हमारे लाखों करोड़ों रुपए बच सकते हैं। जो हम अपना पैसा क्या करते हैं, किसी हॉस्पिटल में किसी डॉक्टर के पास दे जाते हैं, जिसकी वजह से हमें गरीबी की रोटी तोड़ना पड़ती है। तो मैं आपसे एक ही विनती करता हूँ कि इस पेड़ पौधों में जो जड़ी, जो इसके औषधि गुण होते हैं, उन पर आप जो काम करिए, उनका यूज करिए ताकि आपका पैसा बच सके। और पेड़ पौधों में हमारे देवी देवताओं का अंश होता है और पेड़ पौधों का यदि सेवन करते हैं, उसके औषधि गुणों को समझते हैं, तो दया मतलब दवा और दुआ दोनों काम करते हैं, क्योंकि उनके औषधि गुणों से क्या होता है कि आपको दवा के काम करेगा और उस पेड़ पौधे का इज्जत सम्मान करने से, प्रयोग करने से क्या होता है कि सभी देवी देवता भी प्रसन्न होते हैं। तो दोनों तरीके से आपको जो क्या मिलेगा, ये फायदा ही फायदा मिलेगा। दवा और दुआ जहाँ पर काम करते हैं, कैसी भी गंभीर समस्या हो, हंड्रेड परसेंट कारगर होती, ठीक हो जाती है। ठीक है, लेकिन इसमें कुछ इन सभी जो आयुर्वेदिक दवा को यूज करते हैं तो अगर आपके आसपास कहीं पर कोई यदि आयुर्वेदिक डॉक्टर हो तो उससे ज़रूर सलाह लेनी चाहिए। लेकिन सावधानियां भी कुछ ध्यान देने योग्य ज़रूरी बातें हैं। गर्भवती अगर कोई महिला हो तो उस महिला को इन सब चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। स्तनपान अर्थात बच्चों को दूध पिला रही हो तो वैसी भी महिलाएं इसको ना सेवन करें। अगर कोई गंभीर बीमारी से पीड़ित है या कोई अन्य दवा ले रहे हैं तो भी डॉक्टर से सलाह लेकर ही इस काम को करें। यदि आपको कोई दवा खाने से एलर्जी होती है तो भी आप जो बिना डॉक्टर के सलाह के बिना ये सब काम नहीं करें। अगर आपको एलर्जी की समस्या है, अगर आप बिल्कुल स्वस्थ हैं, अगर आपको अचानक कुछ ऐसी बीमारियां होती तब आप इसको बिल्कुल फ्री रूप से ये उपयोग कर सकते हैं, कोई हानि नहीं करेगा। ठीक है, तो आज के वीडियो में बस मैं इतना ही। अगले वीडियो में मैं एक नया जानकारी के साथ लेकर आऊँगा। धन्यवाद।